नमस्कार, मैं अर्चना पठारे Mausam Darpan में आपका स्वागत करती हूँ। चलिए जानते हैं भारत के किस राज्य में कैसा रहेगा मौसम। देश के इन राज्यों में होगी अगले चार दिनों तक तेज बारिश, अलर्ट हुआ जारी। सितंबर महीने की शुरुआत में ही मौसम में बदलाव के चलते किसानों के चेहरों पर खुशी साफ देखी जा सकती है। आईएमडी के अनुसार आने वाले दिनों तक कई राज्यों में अच्छी बारिश होने की संभावना है। देश भर के कई राज्यों में इन दिनों कहीं बारिश का दौर चल रहा है तो कहीं गर्मी का दौर जारी है। हालांकि बारिश के चलते कई राज्यों में बाढ़ जैसे हालात बने हुए हैं। मौसम विभाग की माने तो आगामी कुछ दिनों में मानसून की विदाई का समय आने वाला है। आईएमडी का ये भी कहना है कि आने वाले कुछ दिनों तक बारिश को लेकर कई राज्यों में अलर्ट जारी कर दिया गया है। तो आइए जानते हैं कि आज देश भर में मौसम का हाल कैसा रहने वाला है। मौसम विभाग के अनुसार दिल्ली में आसमान साफ रहने वाला है, लेकिन दिल्ली के कुछ इलाकों में काले बादल छाए रहने की आशंका जताई जा रही है। इस बीच दिल्ली के लोगों को बारिश में भीगने का मजा मिल सकता है। वहीं अगर हम दिल्ली के तापमान की बात करें तो दिल्ली में अधिकतम तापमान अड़तीस डिग्री सेल्सियस तक रह सकता है। इसके अलावा आईएमडी ने यह भी चेतावनी जारी की है कि दिल्ली के आसपास से सटे इलाकों में एक बार फिर से मौसम करवट ले सकता है। जहां देश भर में कई राज्यों में अगस्त का महीना सूखा रहा है, जिसके कारण देश के किसानों को भी कई परेशानियों का सामना करना पड़ा, पड़ा था। मगर सितंबर में ही बारिश ने किसानों के चेहरे पर खुशी ला दी है। मौसम विभाग की माने तो आने वाले चार दिनों तक तटीय और उत्तरी कर्नाटक के कई इलाकों में गरज के साथ बारिश होने की आशंका है। इसी के साथ उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, तमिलनाडु, हिमाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, केरल, लक्षद्वीप, रायलसीमा और दक्षिणी कर्नाटक में भी इन दिनों बारिश का आंधी की आशंका जताई जा रही है। दिल्ली, बिहार, यूपी, झारखंड और छत्तीसगढ़ समेत इन राज्यों में भी झमाझम बारिश की आशंका जताई है। यूपी के कई जिलों में आने वाले कुछ दिनों तक बारिश का सिलसिला बना रहेगा। साथ ही लखनऊ में तापमान की गिरावट के साथ साथ भारी बरसात को लेकर मौसम विभाग ने अलर्ट भी जारी किया है और साथ ही आईएमडी ने बिहार की राजधानी पटना में भी बारिश को लेकर चेतावनी जारी की है। वहीं महाराष्ट्र की बात करें तो मौसम में अचानक आए बदलाव से इन जिलों में बारिश की संभावना जताई गई है। पिछले दो दिनों से यानी गणराय के आगमन के दिन से ही वरुणराज एक बार फिर प्रदेश में आ गया है। दोस्तों, दरअसल जुलाई और अगस्त के पहले दो हफ्तों में पूरे राज्य में बारिश हुई थी। नतीजतन राज्य के कई हिस्सों में बाढ़ जैसे हालात पैदा हो गए। उस समय खरीफ सीजन की फसलों को भी नुकसान पहुंचा था और किसानों को हजारों रुपए का नुकसान हुआ था। लेकिन अगस्त माह के दूसरे पखवाड़े में बारिश ने अच्छा प्रदर्शन किया था। इसके कारण राज्य के कई हिस्सों में बारिश की कमी और गर्मी बढ़ने के कारण खरीफ सीजन की फसलें खराब हो रही थी। इस बीच राज्य में इकतीस अगस्त यानी गणेश चतुर्थी से बारिश शुरू हो गई है। इस बीच जब से पंजाब द न्यूज़ ने इकतीस अगस्त से बारिश की संभावना की भविष्यवाणी की है, किसानों का कहना है कि यह अंदाज सच हो रहा है। इसके चलते ही किसान पंजाबराव दग के मौसम पूर्वानुमान पर खास ध्यान दे रहे हैं। ऐसे में आज हम जानेंगे कि किस जिले में मौसम का क्या है हाल। राज्य के पूर्वी विदर्भ, मराठवाड़ा और पश्चिमी महाराष्ट्र और खानदेश के कुछ जिलों में भारी बारिश की संभावना है। वहीं राज्य के सांगली, नासिक, धुले, नंदुरबार, जलगांव, बुल्ढाना, अमरावती, अकोला, जालना, छत्रपति संभाजीनगर, अहमदनगर, सतारा, बीड जिलों में भी भारी बारिश की संभावना है। निश्चित तौर पर मराठवाड़ा में भी बारिश की संभावना है। ऐसे में किसानों को बड़ी राहत मिलेगी। दोस्तों, हम आपको बताना चाहेंगे कि पिछले कई दिनों से मराठवाड़ा में बारिश ने रोशनी दी है। मराठवाड़ा के कुछ जिलों में भी अभी भी औसत से कम बारिश हुई है। ऐसे में देखा जा रहा है कि मराठवाड़ा में खरीफ सीजन के फसलें सचमुच चौपट हो रही, लेकिन अगर पंजाब राव की भविष्यवाणी सच होती तो निश्चित रूप से मराठवाड़ा के ज़्यादातर जिलों के किसानों को राहत मिल सकती है। खबर में फिलहाल इतना ही। इसी के साथ देखते रहे Mausam Darpan. चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।